अतीक अहमद जैसे इकसठ अपराधियों की सूची बन करके सरकार ने तैयार की है और सबकी जांच चल रही है और सारे अपराधियों पर कार्रवाई होगी। उत्तर प्रदेश में राम राज स्थापित होगा, कोई अपराधी उत्तर प्रदेश में नहीं रहेगा। अगर उसको जीना है तो अपराध छोड़ना पड़ेगा और नहीं तो उत्तर प्रदेश छोड़ना पड़ेगा, और मरना है तो उत्तर प्रदेश में रह करके अपराध करे, उसको निश्चित रूप से मरना है और उसको कानून के तहत मरना है। ये दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं पाएगी। तो हम तो यही कहेंगे, उन अपराधियों से अपील भी करेंगे आपके चैनल के माध्यम से कि भैया समय बदल गया है, लोगों में जागृति आ गई है, सरकार में जागृति आ गई है, आप समाज के मुख्य धारा में जुड़ो और सबका साथ सबका विकास का नारा अपनाओ और समाज के लोगों का हितैषी बनो, अपराध का दुनिया छोड़ करके और आप समाज के मुख्य धारा में जुड़ करके और नया जीवन प्रारंभ करो, ताकि खुशहाली तुम्हारे भी रहे, तुम्हारे परिवार में भी रहे, तुम भी खुशहाल जीवन जी सको और पूरे समाज को भी तुमसे भय ना हो, तुम्हारा आतंक ना हो और तुम किसी का हड़पने का काम मत करो, किसी हत्या करने का काम मत करो, और यदि ऐसा करोगे तो निश्चित रूप से मारे जाओगे। जो पुलिस से मुठभेड़ करेगा, पुलिस पर हमला करेगा, तो पुलिस हाथ में दही जमा के बैठे रहेगी, उसके पास हथियार नहीं है, उसको तो सरकार हथियार दी है। तो विकास दुबे कौन सा मुस्लिम समाज के थे? वो तो हिंदू थे, तब तो उनको प्रश्रय योगी सरकार को देना चाहिए था, उनकी हत्या नहीं करनी चाहिए थी। अपराधी अपराधी है, चाहे वह किसी वर्ग विशेष का हो, किसी जाति का हो, किसी समाज का हो, जो अपराध करेगा उसकी यही दुर्गति होगी, या तो वह मुठभेड़ में मारा जाएगा और नहीं तो कोर्ट के द्वारा फांसी की सज़ा होगी, या आजीवन कारावास होगा, या जो भी हो सज़ा उसको यही होगी। उनके द्वारा, अतीक अहमद के द्वारा सताए गए लोग थे, ज़मीन कब्जाए, जिनकी ज़मीन कब्जाए थे, जिनकी संपत्ति को हड़पने का काम किया था, जिनके परिवार के लोगों की हत्या किए थे, आज वो सारे लोग खुश हैं। और सब लोग महाराज योगी जी को, जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, सब लोग उनको दुआ दे रहे हैं, सब लोग उनकी दुआ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आतंक आतंक अपराधी कोई भी हो, किसी जाति का हो, उसकी हत्या होनी चाहिए, उसकी सज़ा होनी चाहिए, उसको जेल होना चाहिए, उसको फांसी होना चाहिए। आज उत्तर प्रदेश में और विशेष करके प्रयागराज में बहुत खुशनुमा माहौल है अतीक अहमद की हत्या के।
अभी हमारे साथ मौजूद हैं gopalganj जिला के बीजेपी के पूर्व जो है जिला अध्यक्ष हैं और अभी करेंटली में सारण जिला के प्रभारी हैं। इनसे हम बात करेंगे। इनका नाम जो है अनूप लाल श्रीवास्तव है और एक वरिष्ठ नेता भी हैं और इनसे हम बात करेंगे अतीक अहमद की जो घटना हुई है उस घटना को लेकर के हम इनसे बात करेंगे। सर, क्या सोचते हैं इस घटना को लेकर के? बताया जा रहा है कुछ लोग बिहार में भी लेकर के इसकी राजनीति जो है गरमाते जा रही है, क्या कुछ कहेंगे इस पे?
देखिए, अतीक अहमद एक अपराधी था उसकी हत्या होना तो अच्छी बात है, लेकिन जिस तरह से हत्या पुलिस कस्टडी में हुई है यह निंदनीय है, चिंतनीय है। लेकिन हम धन्यवाद देते हैं उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को कि उन्होंने त्वरित कार्रवाई कर और अतीक अहमद के सुरक्षा में जो सत्रह पुलिसकर्मी थे वो सबको एट ए टाइम सस्पेंड करने का काम किया और जांच चल रहा है। अतीक अहमद एक दुर्दांत अपराधी थे और उनका पेशा था लोगों की ज़मीन हड़पना, लोगों की संपत्ति हड़पना, लोगों की हत्या करना। उनके भय से आतंक राज था प्रयागराज में, उनके भय से कोई बोलता नहीं था। और अपराधी की कोई जाति नहीं होती है, अपराधी की जाति अपराधी ही होती है। और वह जब संपत्ति लूटने निकलता है, जब हत्या करने निकलता है, वह ज़मीन कब्जाने निकलता है, तो वह नहीं देखता है किस जाति का है। इसलिए अतीक अहमद जैसे अपराधी चाहे उत्तर प्रदेश में हो, चाहे बिहार में हो, देश के किसी कोने में हो, उसकी हत्या हो गई तो इसमें कोई हाय तौबा मचाने की आवश्यकता नहीं है। आम जनता के हित में उनकी हत्या है और जितने पीड़ित लोग थे उनके द्वारा, अतीक अहमद के द्वारा सताए गए लोग थे, ज़मीन कब्जाए, जिनकी ज़मीन कब्जाए थे, जिनकी संपत्ति को हड़पने का काम किया था, जिनके परिवार के लोगों की हत्या किए थे, आज वो सारे लोग खुश हैं। और सब लोग महाराज योगी जी को, जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, सब लोग उनको दुआ दे रहे हैं, सब लोग उनकी दुआ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आतंक आतंक अपराधी कोई भी हो, किसी जाति का हो, उसकी हत्या होनी चाहिए, उसकी सज़ा होनी चाहिए, उसको जेल होना चाहिए, उसको फांसी होना चाहिए। आज उत्तर प्रदेश में और विशेष करके प्रयागराज में बहुत खुशनुमा माहौल है अतीक अहमद की हत्या के बाद।
लेकिन सर एक बात बताया जाता है कि अपराधी को सज़ा मिलना चाहिए, लेकिन उसके लिए कोर्ट है, लेकिन उसको रोड पे मार दिया जाता है। कुछ अपराधी आ जाते हैं उसको भी मार दिया, मतलब कुछ दिन पहले उनके बेटे को इनकाउंटर कर दिया जाता है। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि आपको जाति के आधार पे ये सब कुछ हो रहा है?
अतीक अहमद स्वयं, उनकी पत्नी, उनके बेटे सब हिस्ट्री सीटर अपराधी हैं, सबके सब अपराधी हैं। और जब अपराधी किसी की हत्या करता है, किसी की संपत्ति को हड़पता है, तो अपना दुश्मन पालता बढ़ाता है, और जब उसका दुश्मन को पाल लेगा तो दुश्मन को जहाँ अवसर मिलेगा मार देगा। सजा देने की प्रक्रिया ही थी। अतीक अहमद जेल में थे, जेल से उनको रिमांड पर पुलिस ले गई थी, पूछताछ कर रही थी, और इस बीच अगर किसी अपराधी ने एक अपराधी की हत्या कर दी तो इसमें कौन सा हाय तौबा मचाने की जरूरत है? क्यों?
ऐसा नहीं लग रहा है आपको कि मुस्लिम जान करके, जानबूझ करके उनके पूरे परिवार को टारगेट किया जा रहा है?
अच्छा, हम आपसे पूछना चाहते हैं कि विकास दुबे भी अपराधी थे, उनको भी बुलडोजर लगा करके उनका ध्वस्त किया गया, उनको भी इनकाउंटर किया गया। जो पुलिस से मुठभेड़ करेगा, पुलिस पर हमला करेगा, तो पुलिस हाथ में दही जमा के बैठे रहेगी, उसके पास हथियार नहीं है, उसको तो सरकार हथियार दी है। तो विकास दुबे कौन सा मुस्लिम समाज के थे? वो तो हिंदू थे, तब तो उनको प्रश्रय योगी सरकार को देना चाहिए था, उनकी हत्या नहीं करनी चाहिए थी। अपराधी अपराधी है, चाहे वह किसी वर्ग विशेष का हो, किसी जाति का हो, किसी समाज का हो, जो अपराध करेगा उसकी यही दुर्गति होगी, या तो वह मुठभेड़ में मारा जाएगा और नहीं तो कोर्ट के द्वारा फांसी की सज़ा होगी, या आजीवन कारावास होगा, या जो भी हो सज़ा उसको यही होगी।
एक और हम आपसे सवाल जानना चाहेंगे कि हमारे बिहार सरकार भी इसमें इन्वॉल्व हो गई है और तेजस्वी यादव कहते हैं कि ये इस तरह से किसी को रोड पर के मार देना और किसी अपराधी, तीन अपराधी आते हैं और मार देते हैं, तो ये अतीक अहमद का जनाजा नहीं निकला है, ये यूपी में कानून जो है, कानून व्यवस्था जो है उसका जनाजा निकला है।
तेजस्वी जी और नीतीश जी अपने आत्मा से, ईमान से आत्मा पर हाथ रख के पूछें, क्या बिहार में प्रतिदिन सरकार का जनाजा नहीं निकल रहा है? उनके नाक के नीचे पटना में, मसौढ़ी में, गया में, जहानाबाद में रोज हत्याएं हो रही हैं, बैंक लूट हो रहे हैं। कहाँ गया आपका कानून व्यवस्था? छपरा में सौ से अधिक लोग शराब पी करके मर गए। अभी करंटली मोतिहारी में शराब पी करके दर्जनों लोग मर मर गए। आप उनके परिवार के पीड़ितों को, जिस औरत के सुहाग उजड़ गए, जिनके माथे की सिंदूर मिट गई, जिन माँ का आंचल सुना हो गया, बेटा मर गया, आप उस उन पीड़ितों के आंसू पोंछने नहीं गए और एक अपराधी के मारे जाने पर आप आंसू बहा रहे हैं। नीतीश जी, आप तो भ्रष्टाचार को और अपराध को मिटाने के लिए, बिहार से जंगल राज को समाप्त करने के लिए भाजपा के गोद में बैठे थे और भाजपा आपको नेता मान करके और बिहार से जंगल राज समाप्त भी की थी, लेकिन आपने कैसा कुकर्म किया कि पुनः जंगल राज स्थापित करने के लिए आप उस जंगल राज को जो बिहार में स्थापित किया था उनके गोद में बैठ गए, लालू जी के गोद में, तेजस्वी के गोद में, आरजेडी के गोद में, और आज बिहार में पुनः जंगल राज आप स्थापित कर दिए। आपको शर्म भी नहीं लगती है? आज बिहार में लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल समाप्त है। जनता दल यू जो है, यूनाइटेड नीतीश कुमार जी की पार्टी, वह टाइटेनिक जहाज हो गया है, उस पर से लोग उतर उतर के भाग रहे हैं कूद कूद करके। जनता दल यूनाइटेड के मैक्सिमम विधायक और सांसद वो देख रहे हैं कि ये टाइटेनिक जहाज डूबने वाला है जनता दल यू. वो भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में है, वो भारतीय जनता पार्टी में मिलना चाहते हैं।
एक और हम आपसे
और तेज तेजस्वी जी तेजस्वी जी, आप बात करते हैं कानून की और उत्तर प्रदेश सरकार कानून का जनाजा, कानून के तो आप भक्षक हैं, कानून तो आप नहीं मानते हैं, आपके पिताजी नहीं मानते थे कानून, आपकी माताजी नहीं मानती है कानून। और आज जो बिहार में हो रहा है वो आपको नहीं दिख रहा। आपने शिक्षकों, शिक्षक जो अभ्यर्थी थे, आपने कहा था कि सातवें चरण की बहाली करेंगे, और आप जानते हैं इस बात को अच्छी तरह से कि 24 और 25 के चुनाव में हम नहीं आने वाले हैं, हमारा सुपड़ा साफ हो जाएगा, महागठबंधन समाप्त हो जाएगा, पूर्ण बहुमत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। इसलिए आप उन शिक्षक अभ्यर्थियों को जिनका आपने डीएल कराया, जिनको आप टीईटी कराए और आपने उनको बहाली के लिए इंतजार करवाया, और अब आप कह रहे हैं कि बीपीएससी के माध्यम से बहाली होगी, अब फिर परीक्षा देंगे। उम्र के 40 वर्ष तक जो परीक्षा देता रहेगा वो परिवार कब बसाएगा, वो घर कब बसाएगा, उसका शादी विवाह कब होगा? आप जानते हैं कि हम 24-25 में नहीं आ रहे हैं, इसलिए उन अभ्यर्थियों को आप लटकाना भटकाना चाहते हैं बहाली को, और आप जानते हैं कि हम अब आएंगे नहीं तो जो सरकार में आएगा ये उसका हेडेक होगा कि बहाली होगी कि नहीं होगी, इसलिए आप इसको लटका भटका रहे हैं। बिहार के युवा आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं, 24 और 25 में आपका सुपड़ा साफ कर देंगे और भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनेगी और सारे समस्याओं का समाधान होगा। और आप जंगल राज के तहत उन युवाओं की भी हत्या करवा रहे हैं, रोजगार मांगने वाले नौजवानों पर लाठियां बरसा रहे हैं, और आप बात करते हैं 10 लाख बहाली देने की और केंद्र सरकार की बात करते हैं, आपको शर्म भी नहीं आती है।
एक और हम आपसे लास्ट सवाल पूछना चाहेंगे, क्या बाकी जो माफिया हैं यूपी में उन लोगों को भी जैसे कार्रवाई ये परिवार पे हो रहा है, अतीक अहमद का जो परिवार है, क्या उन लोगों के भी ऊपर भी इसी तरह की कार्रवाई होगी?
अभी हमने न्यूज़ में देखा है कि उधर उत्तर प्रदेश के अतीक अहमद जैसे इकसठ अपराधियों की सूची बन करके सरकार ने तैयार की है और सबकी जांच चल रही है और सारे अपराधियों पर कार्रवाई होगी। उत्तर प्रदेश में राम राज स्थापित होगा, कोई अपराधी उत्तर प्रदेश में नहीं रहेगा। अगर उसको जीना है तो अपराध छोड़ना पड़ेगा और नहीं तो उत्तर प्रदेश छोड़ना पड़ेगा, और मरना है तो उत्तर प्रदेश में रह करके अपराध करे, उसको निश्चित रूप से मरना है और उसको कानून के तहत मरना है। ये दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं पाएगी।
तो हम तो यही कहेंगे, उन अपराधियों से अपील भी करेंगे आपके चैनल के माध्यम से कि भैया समय बदल गया है, लोगों में जागृति आ गई है, सरकार में जागृति आ गई है, आप समाज के मुख्य धारा में जुड़ो और सबका साथ सबका विकास का नारा अपनाओ और समाज के लोगों का हितैषी बनो, अपराध का दुनिया छोड़ करके और आप समाज के मुख्य धारा में जुड़ करके और नया जीवन प्रारंभ करो, ताकि खुशहाली तुम्हारे भी रहे, तुम्हारे परिवार में भी रहे, तुम भी खुशहाल जीवन जी सको और पूरे समाज को भी तुमसे भय ना हो, तुम्हारा आतंक ना हो और तुम किसी का हड़पने का काम मत करो, किसी हत्या करने का काम मत करो और यदि ऐसा करोगे तो निश्चित रूप से मारे जाओगे।
अभी हमारे साथ अनूप लाल श्रीवास्तव थे। आपका क्या कुछ कहना है आप ज़रूर नीचे बताइएगा कि आप अतीक अहमद का और उसके परिवार को लेकर के क्या कुछ सोचते हैं।